तो शुरू करते हैं Animetime का नाम लेकर। और जैसा कि पिछले एपिसोड में हमने देखा था कि मुचेन वांग ट्रायो को अब हरा दिया था। अब जैसे ये भागने वाले थे, मुचेन कहता है इनसे, भाग कहाँ पर रहे हो? अब परेशान किया है तो कुछ प्राइस तो पे करना ही पड़ेगा। अब आगे तो जिन्होंने भी चैनल को लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया, खास करके दूसरे वाले चैनल को याद से कर दें। वॉइस इशू रह सकता है क्योंकि मैं अभी फ़िलहाल बाहर हूँ और आज ही पुणे पहुँचा हूँ जस्ट। खैर आगे बढ़ते हैं। अब इस समय जब मुचेन इनसे कंपनसेशन की डिमांड करता है तो इन तीनों का चेहरा बन चुका था और ये सोच रहे थे ये बंदा क्वासी हेवनली ट्रांसफॉर्म स्टेज पर है, ये इतना ज़्यादा स्ट्रांग कैसे हो सकता है। और बड़ी बात ये थी कि ये बस छः महीने पहले एंटर किया था और उस समय तो ये बस स्पिरिट स्टेज पर था। वांगटोंग अब कहता है तो तुम्हें चाहिए क्या? मुचेन इनसे हंस के कहता है वैसे भी अगर मैं तुम्हें हाफ डेड कर दूं, क्योंकि पूरा तो मार नहीं सकता, तो तुम्हें यहाँ पर अपने कार्ड को शैटर करके कंपटीशन से बाहर जाना ही पड़ेगा, पर मैं ऐसा करूंगा नहीं। और मुचेन हंस के कहता है कुछ चीज़ें हैं जो तुम्हारे पास मेरा उन पर नजर आ गया है। वांगटोंग तुरंत ही कहता है हमारे पास हजार से ज़्यादा स्पिरिचुअल लाइट्स हैं, वो तुम ले लो हमसे। पर मुचेन को इससे ज़्यादा कुछ फर्क पड़ता नहीं और ये भी अपना हाथ आगे बढ़ा देता है और इनके क्रिस्टल बॉल जिसमें हजार से ज़्यादा स्पिरिचुअल लाइट्स थे उन्हें ये ले लेता है। अब उधर दूर खड़े चैन पैंग वगैरह देख रहे थे कि काश हम मुचेन का साथ दिए होते। इधर मुचेन कहता है बस इतना ही है तुम्हारे पास। वांगटोंग कहता है यार इतना तो बहुत है। अब मुचेन आगे बढ़ता है और इनका वो जो क्रिसेंट ब्लेड था अपने पंच से मारकर दूर फेंक देता है। अब ये तीनों समझ जाते हैं कुछ और इसे देना पड़ेगा, नहीं तो ये हमें इस कंपटीशन से बाहर कर देगा। ये तुरंत ही बोलते हैं कि हमारे पास जो और गैदरिंग पॉइंट्स हैं जहां पर ये स्पिरिचुअल रोबोट इकट्ठा होने वाले हैं हमें पता है, पर वो काफ़ी हाई लेवल के स्पिरिचुअल रोबोट्स होंगे, मतलब खतरे वाली जगह है। आनंद वगैरह भी हैरान थे, मतलब इसे उस लेवल का डेंजरस ग्रेड का गैदरिंग पॉइंट पता है। अब यहाँ पर जो गैदरिंग पॉइंट था वो तीन लेवल मिशन डिवाइडेड था। एक था ऑर्डिनरी लेवल का, दूसरा था डेंजरस ग्रेड का और तीसरा था extremely dangerous grade. Dangerous grade मतलब वहां पर कई सारे स्पिरिट जनरल्स होंगे और एक चांस है कि वहां पर एक स्पिरिट किंग भी हो सकता है। स्पिरिट किंग मतलब हेवनली कॉम्प्लीशन स्टेज का कोई बोट। मूचन भी अब सोच रहा था अगर मैं एक स्पिरिट किंग को मार लूं और उसका मुझे स्पिरिचुअल लाइट मिल जाए तो सच में ये काफी फायदेमंद होगा। मूचन जब सोच रहा था तभी वांगली बोलता है लगता है तुम डर गए, इतने हिम्मत के साथ तुम इस हंटिंग वॉर में चमकना चाहते हो। मूचन इसको लुक देता है और इसके ब्लेड को इसी की तरफ मुड़ा देता है, ये शांत हो जाता है। अब इनसे ये डेंजरस ग्रेड जो गैदरिंग पॉइंट था उसके बारे में इंफॉर्मेशन लेने लगता है और इन्हें छोड़कर वो जो सबसे खतरनाक लेवल के थे यानी एक्सट्रीमली डेंजरस ग्रेड उनके बारे में ज़्यादा इंफॉर्मेशन लेता है। और ऐसे जगह शायद गिन के तीन चार होंगे, मतलब वहां पर पक्का शेन कांग शेंग, ली जुआन टोंग वगैरह गए होंगे। तभी वांगटोंग कहते हैं पर हम जिस जगह के बारे में बात कर रहे थे वहां पर एक स्पिरिट किंग तो है, पर मैंने इतना सुना है कि अभी अभी उसने जन्म लिया है। आनरन समझ जाती वो स्पिरिट किंग के लेवल पर तो होगा पर थोड़ा वीक होगा, न्यूली बॉर्न स्पिरिट किंग तो उसे हराने के चांसेस थोड़े ज़्यादा होंगे और अगर ये न्यूज़ पता चल जाए तो बहुत सारे लोग उधर अट्रैक्ट हो सकते थे और इसी के कारण से वांगटोंग वगैरह यहाँ पर आए हुए थे। अब मूचन इससे पूछता है तो इस इन्फॉर्मेशन के बारे में कितने लोग जानते हैं?
वांगटोंग कहता है मुझे क्या पता, ये जो इन्फॉर्मेशन था मुझे स्पिरिचुअल वैल्यू हॉल से मिला था और इस प्रकार का इन्फॉर्मेशन खरीदने वाले बहुत कम ही लोग होंगे। अब मू चेन इसे उस जगह का लोकेशन ले लेता है, मतलब वांगटोंग इसे एक स्क्रॉल देता है जिस पर लिखा हुआ था एक्सट्रीमली डेंजरस ग्रेड। अब मू चेन इन्हें थैंक्स बोलकर यहाँ से जाने लगता है। तभी वांगटोंग चिल्लाता है कि वेट करो। मू चेन इससे पूछता है अब क्या हुआ। वांगटोंग कहता है क्यों ना हम साथ में मिलकर फाइट करें क्योंकि वहां पर और भी पावरफुल लोग होंगे, और ये कहता है कि हम पर तुम भरोसा कर सकते हो। अब वांगटोंग की बात सुनकर इसके भाइयों को भी भरोसा नहीं हो रहा था कि इसका भाई मूचेन के साथ साथ देने को तैयार हो जाएगा। मूचेन भी अब सोचता है और कहता है ठीक है तुम आ सकते हो, पर इस मिशन का लीडर मैं हूं, मेरे विरुद्ध कोई नहीं जाएगा और कुछ भी अगर तुमने गड़बड़ किया तो याद रखना। अब ये लोग बात मान जाते हैं। अगले दिन की सुबह होती और अभी वांग ब्रदर्स भी मूचेन के टीम के साथ अच्छे खासे मिल गए थे। इधर आके बढ़ते बढ़ते दो दिन और निकल गए थे और वांगटोंग वगैरह भी अब काफी ज्यादा घुल मिल भी गए थे। मूचेन देख रहा था कि जैसे जैसे आगे जा रहे कंपटीशन और भी ज्यादा लाइवली होते जा रहा है और जो भी यहाँ पर आता है उसके पावर लेवल में धीरे धीरे सुधार भी होता है क्योंकि यहाँ पर स्पिरिचुअल ऑरा काफी कंडेंस फॉर्म में है। पर अभी भी ये तो शुरुआत है और यहाँ पर पक्का था कि कई सारे डार्क हॉर्सेस भी होंगे, मतलब ऐसे वॉरियर्स जो अंदर छिपके बैठे होंगे। इधर मूचेन को दिखाया जाता है जो कि एक वैली पॉइंट पर खड़े होकर सामने के पहाड़ों को देख रहा था और आगे का जायजा लेने के लिए मूचेन आनरान और कुछ लोगों को भेज देता है। अभी जब वापस आती है तो काफी ज्यादा खुश थी और अब तो आनरान से ये वांग ब्रदर्स काफी अच्छे से बात करते थे और आगे बढ़ते बढ़ते इन्हें 600 और स्पिरिचुअल लाइट्स मिल जाते हैं और मूचेन इन्हें भी आनरान वगैरह को दे देता है। और इस दौरान वांग टोंग मूचेन की तारीफ करता है। मूचेन कहता है वो तो ठीक है पर वो गैदरिंग पॉइंट वहां पर मुझे पावरफुल स्पिरिचुअल लाइट्स चाहिए। तो वांग टोंग बताता है जब हम आगे आ रहे थे तो कुछ पावरफुल लोगों से मिले और मुझे ये भी पता चला कि जो टॉप टेन के हेवनली रैंकिंग में लोग थे उन्होंने इन लोगों ने मतलब उन्हें हरा भी दिया है। मूचेन समझ जाता है मतलब ये लोग पावरफुल लोग हैं जो कि अपनी रैंकिंग अभी तक छिपा के रखे हुए थे। और ये बताता है कि जो नाइन्थ रैंकिंग में था हेवनली रैंकिंग के जियांग टाई, उसे किसी ने चैलेंज किया, कल की बात है, और इंटेंस बैटल हुआ और जियांग टाई हार गया। और आधा दिन पहले की बात है सेवेंथ रैंक का जो गु युआन है उसे भी किसी ने चैलेंज किया था और वो भी हार गया, और वो भी दस अटैक्स में बस। मूचेन अब समझने लगा था कि कहीं सिस्टर सुजुआन पर भी कोई अटैक न करे क्योंकि वो हेवनली रैंकिंग के थर्ड रैंक पर है। अब ये बताता है वांग टोंग की जियांग टाई को जिसने चैलेंज किया था उसका नाम है मू फैंग यांग और ये बंदा इतना फेमस भी नहीं था। और जिसने गु युआन को चैलेंज किया था उसका नाम है जाओ किंग शान। ये बंदा पहले हेवनली रैंकिंग के इक्यानवे इक्यावनवे नंबर पर था और अचानक से ये सेवेंथ रैंक के बंदे को हरा दिया है। और ये लोग डार्क सोसाइटी के मतलब नॉर्दर्न एकेडमी में जैसे कई लोगों ने अपना अपना एसोसिएशन बनाया है वैसे इनका एसोसिएशन का नाम डार्क सोसाइटी। अब मूचेन इनसे पूछ देता है तुम तीनों भी डार्क सोसाइटी के तो नहीं हो, पर वांगटोंग बताता है कि उन्होंने हमें भी इन्विटेशन भेजा था पर हमने मना कर दिया था। हालांकि हमारी दुश्मनी है ली जुआनटोंग वगैरह से, पर इस चक्कर में हम डार्क सोसाइटी कभी ज्वाइन नहीं करेंगे।
अब मुचेन के नज़र में इन तीनों की कद काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाता है। ये तीनों ईमानदार तो हैं कम से कम। अब मुचेन कहता है मतलब इन डार्क सोसाइटी वालों से मिलना ही पड़ेगा कि ये ज़्यादा डार्क है या मैं। और वांगटोंग बताता है कि हमारे स्पीड के हिसाब से हम कल उस गैदरिंग पॉइंट पर पहुंच जाएंगे और वो भी कल दोपहर तक। और इनका ग्रुप दिन भर इस समय उड़ते रहता है और शाम के समय एक अच्छे से जगह पर ढूंढकर अपना कैंप वगैरह लगा लेते हैं। और इनके आसपास थोड़ी दूरी पर कुछ और भी कैंप ग्राउंड्स लगे हुए थे। और इस दौरान इनको वांगटोंग ये भी बताता है कि मतलब तुम्हारे वो जो स्पिरिचुअल वैल्यू पॉइंट्स हैं उसकी मदद से तुम स्पिरिचुअल लाइट्स खरीद सकते हो। हालांकि लोगों को स्पिरिचुअल वैल्यू पॉइंट्स ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। मूचेन भी इस बात से सहमत था। और वांगटोंग कहता है इन्फॉर्मेशन का काम आप हम पर छोड़ दो। मूचेन भी इन्हें एक स्माइल दे देता है। और इस दौरान वांगटोंग कहता है कि ब्रदर मूचेन, फ्यूचर में हम आप पर रिलाई करेंगे। इसका स्माइल थोड़ा सा अलग था। वैसे तो ये तीनों एरोगेंट थे, पर मूचेन अब तो समझ गया था कैरेक्टर इनका ठीक है। और आगे में मूचेन देखता है शायद दस हजार से ज़्यादा लोग इधर इकट्ठा हो रहे हैं और इस जगह पर कुछ लोग अपने स्पिरिचुअल वैल्यू पॉइंट्स से स्पिरिट वैल्यू खरीद रहे थे। और यहाँ पर एक बंदा चिल्ला रहा था कि एक स्पिरिचुअल लाइट पचास स्पिरिट वैल्यू के लिए मिलेगा आपको। और इधर मूचे और लुवोली चेहरे को ढक करके यहाँ पर घूम रहे थे। लुवोली इसने ब्लैक कलर के कपड़े पहने थे और कर्व इसके साफ देखे जा सकते थे। ये सच में काफी ज्यादा सुंदर है और बाल इसके सिल्वर रंग के थे। और कुछ स्टूडेंट तो बस लुवोली को देख के ही पहचान जाते हैं, तो इस, इनको मालूम था कि इसके बगल में जो है वो पक्का है कि मूचैन होगा और ये लवर्स है। मूचैन भी समझ जाता है, ये तुरंत ही लुवोली के हाथ को पकड़ लेता है और दोनों आगे जाने लगते हैं। और इधर तभी इनको एक आवाज़ सुनाई देती कि मेरी बात सुनो, कोई बंदा एक अपना आइटम बेच रहा था और सबको ये बुला रहा था कि मेरे पास जो चीज़ है इसको फोर्जिंग गॉड स्टोन कहते हैं, ये कोई नॉर्मल स्टोन नहीं है, मतलब इससे आप अपने स्पिरिचुअल वेपन को टेम्पर कर सकते हो, यानी स्टोन के पावर को एब्जॉर्ब करके आपका स्पिरिचुअल वेपन इसका लेवल बढ़ जाएगा। पर लोग जब देखते हैं ये जो स्टोन था इसका शेप काफी बिगड़ा हुआ था, ऐसा लग रहा था कि टूटा फूटा कोई पत्थर है, और कहते यार ये हमको बेवकूफ बनाने को देख रहा है। इस दौरान एक बोलता है कि मेरे पास एक हाई ग्रेड का स्पिरिचुअल वेपन है, तो तुम्हारे हिसाब से अगर मैं स्टोन को यूज करूं तो क्या ये एब्सोल्यूट ग्रेड का स्पिरिचुअल वेपन बन जाएगा? और ये बंदा हंसते हुए पूछता है। पर इस दौरान ये जो बंदा जो बेच रहा था वो बोलता है हाँ चांसेस तो हैं, पर फेलियर के भी चांसेस हैं, तो इससे तुम्हारा वेपन डिग्रेड भी हो सकता है। अब लोग कहते हैं यार ये बंदे पर भरोसा नहीं किया जा सकता। मूचेन को भी सेम लगता है। अब ये लुवोली को लेकर निकलने लगता है। ये लुवोली के हाथ को लेकर आगे बढ़ता है, पर लुवोली मूव करती नहीं है, तो ये इसे वापस देखता है। फिलहाल लुवोली उन स्टोन्स को देख रही थी। पहली बार लुवोली किसी भी चीज़ की तरफ अट्रैक्ट हुई थी और ये कहती कि मुझे ये स्टोन चाहिए, इससे मैं मेरे जो लुवोशन स्वॉर्ड है उसका एक सील तोड़ सकती हूँ, तो मेरा पावर स्वॉर्ड का और भी ज़्यादा बढ़ जाएगा। और मूचन अब इससे पूछ ही लेता है, तो ये बताती कि जो मेरा वेपन है इसे लुओ स्वॉर्ड कहा जाता है और ये एक डिवाइन वेपन है जो कि मुझे मेरे ग्रैंडफादर ने दिया है, पर मैं इसके सील्स को ब्रेक नहीं कर पाती हूँ। पाँच साल से ज़्यादा हो गए, अभी तक मैंने इसका बस एक भी सील खोल नहीं पाई, शायद इन स्टोन की मदद से मैं ओपन कर सकती हूँ। मूचन इस दौरान इसका तलवार को उठाकर देखता है और ये हैरान था, ये वेपन सच में काफी ज्यादा फियर्स था। ये सोचता यार ये लोगों ने इसको चलाती कैसे होगी, क्योंकि वेपन का वेट भी थोड़ा ज्यादा था। अब ये इस बंदे से दाम पूछते हैं तो ये बंदा बोलता है कम से कम पाँच हजार स्पिरिचुअल पॉन या बीस स्पिरिट नाइट किंग के स्पिरिट लाइट। अब लोग कहते हैं यार ये बंदा ये लूटने को देख रहा है, पर ये बंदा सोचता है यार कोई लेगा नहीं, ये वापस जाने लगता है। पर मुँह चैन इसे रोकता है। मुँह चैन के फिलहाल पास पच्चीस स्पिरिट किंग के स्पिरिट लाइट्स थे और इनमें से बीस ये इस बंदे की तरफ उछाल देता है। ये बंदा भी हैरान था, मतलब आप सच में खरीद रहे हो? मुँह चैन कहता बेच रहे हो ना। अब ये बंदा ये ब्लैक स्टोन मुँह चैन की तरफ उछाल देता है, तब ये खतरनाक पाम लेवल का अटैक मुँह चैन की तरफ बढ़ता है। मुँह चैन जैसे इस अटैक को देखता है, इसके बॉडी से वो ब्लैक फ्लेम बाहर निकलती है और उस अटैक को ये ब्लॉक कर देता है। अब लोग देखते हैं ये बंदा ये यहाँ पर क्या कर रहा है। इस बंदे के हाथ में एक डैगर था, यानी छोटी वाली तलवार। इस बंदे का नाम था जूबिन। ये डार्क सोसाइटी का है। ये सोचने लगते इसे क्या चाहिए। जूबिन ब्लैक कपड़ों में था और मूचेन की तरफ देखकर कहता है तुम्हारे स्किल्स सच में काफी अच्छे हैं। मूचेन को इधर गुस्सा आता है कि बीच में पीछे से अटैक करना। अब मूचेन जैसे उस स्टोन को ले लिया था तभी पीछे से एक और आवाज आती कि ब्रदर इस चीज में हम इंटरेस्टेड हैं तो कृपया ये मत लो और जितना दाम है वो हम तुम्हें दे देंगे। मूचेन कहता है ठीक है तुम कंपनसेशन दोगे, मुझे हजार स्पिरिट किंग लेवल के स्पिरिचुअल लाइट दे दो। ये सुन करके जोकिन का चेहरा काफी ज्यादा अगली हो जाता है और लोग भी समझ जाते हैं पक्का यहाँ पर एक बैटल तो होने ही वाला है। और जोकिन अब कहता है कि समझो मेरी बात, मैं जोकिन हूँ, डार्क सोसाइटी का मेंबर, क्यों फालतू में बात बढ़ा रहे हो। अब इधर ये जो जोकिन था वो जो स्टोन बेच रहा था बंदा, उससे कहता है कि ये लड़का तुम्हें बीस स्पिरिट किंग के ऑरा दे रहा था, मैं बाईस देता हूँ। मूचेन को भी अब समझ में आ जाता है, ये बोलता है मैं पच्चीस दूंगा। अब जोकिन कहता है मैं तीस दूंगा। अब इस समय लुबोली कहती है छोड़ो मूचेन, मुझे ये नहीं चाहिए, जाने दो, चलते हैं। अब इधर मूचेन को तो गुस्सा पहले से था कि डार्क सोसाइटी अब इनका बारी है। और वहीं दूसरी तरफ से वांग टोंग और उसके भाई आनरान वगैरह भी आ जाते हैं। जोकिन देखता है कि वांग टोंग इनके साथ क्या कर रहा है और जोकिन समझ जाता है। ये कहता तुम लोग समझे नहीं, ये स्टोन मुझे नहीं चाहिए बल्कि बिग ब्रदर मू फैंग यांग को चाहिए। वांग टोंग ने भी नाम सुना था, मू फैंग यांग वही बंदा है जिसने नाइन्थ रैंक के जियांग टाई को अभी कुछ दिन पहले ही हराया था। पर इस दौरान वांग टांग ट्रायो कहता है लेकिन ये जो तुम चीज लेके नहीं जा सकते, मू चेन के साथ हमारा एक अलग रिश्ता है। और इस दौरान वांग टोंग वगैरह तीस स्पिरिचुअल नाइट की ऑरा मू चेन को देते हैं। मू चेन इन्हें थैंक्स बोलता है और कहता है इसका जो कर्ज है मैं तुम्हें पक्का चुका के दूंगा। वांग टोंग कहता है कोई नहीं, बस वो मू फैंग यांग इधर ही कहीं हो सकता है। और मू चेन अब बीड को बढ़ा करके पैंतीस स्पिरिचुअल लाइट कर देता है और जू किन भी शायद अब इससे ज्यादा दाम लगा भी नहीं सकता था। मू चेन को ये स्टोन बीड पैंतीस स्पिरिचुअल लाइट में मिल जाता है। अब जूकिन गुस्से में बोलता है मू चेन तुम अपने परेशानी फालतू में बढ़ा रहे हो। मू चेन कहते लगता है तुम्हें पता नहीं, मैंने डेमन गेट के हेडक्वार्टर को उड़ाया था, तो मेरे सामने ऐसे गीदड़ भभकी मत दिया करो।
नहीं तो ऐसे कॉन्सिक्वेंसेस होंगे कि तुम भी उसे पे नहीं कर पाओगे। अब जू के गुस्से में अपनी ऑरा रिलीज करता है। अब लोग भी समझ जाते बैटल होने वाला है। तभी यहाँ पर क्लैप क्लैप की आवाज आती है और एक बंदा कहता है कि तुम सच में फ्रेशर्स में एक आउटस्टैंडिंग बंदे हो और मैं भी जानना चाहूंगा कि कौन सा ऐसा प्राइस है जो ना कि जू के या मैं मू फैंगयांग पे कर सकते हैं। तो ये बंदा था मू फैंगयांग, जो कि फिलहाल नाइन्थ रैंकिंग वाले बंदे को हरा करके हेवनली रैंकिंग में नौवें स्थान पर आ चुका है। इसके बोलने वाले अंदाज थे, मतलब ये मू चैन को टॉन्ट मार रहा था और इसकी ऑरा भी हेवनली ट्रांसफॉर्म के लेट फेज में थी। इधर वांग ब्रदर्स, इनका तो चेहरा ही एकदम अगली हो गया था। मू फैंगयांग अब इस दौरान कहता है कि मैंने तुम्हारा नाम सुना था कि तुमने ली जुआन टोंग से तीन बैटल लड़े थे, मतलब तीन पंचेस, और तुम्हारा ही आओ के साथ जो मैटर हुआ था वो मुझे मालूम है। मैं मानता हूँ कि तुम स्ट्रांग हो और तुम्हारा एसोसिएशन भी, लुओ एसोसिएशन, काफ़ी बड़ा है। मूचेन भी स्माइल करके कहता है कि मुझे धमकी वगैरह मत दो, और ये मूचेन को समझाता है कि वो स्टोन मुझे दे दो, पर मूचेन सीधा सीधा मना कर देता है। मूचेन को याद आता है कि यार वो जो बाइजुआन था डेमोनिक ड्रैगन क्लैन का, वो भी उस समय हेवनली ट्रांसफॉर्म के लेट फेज में था और मूचेन तो उस समय हेवनली फ्यूजन स्टेज पर था, तब भी उसको हरा दिया था, तो इससे क्या डर। और मूचेन इसे कहता है अगर तुम्हें चाहिए ही तो दूसरा बेट ढूंढ लो, और ये वापस पलट के अब जाने लगता है। अब इसे जाता देख लुओली, वांगटोंग वगैरह भी इसके पीछे पीछे अब निकलने लगते हैं। मू फैंगयांग जब ये चीज़ देखता है तो उसके चेहरे पर एक कोल्ड स्माइल था और ये अपनी बाउंडलेस स्पिरिचुअल ऑरा को रिलीज करता है और काफी तेजी से एक पाम स्लैप ये मू चैन के पीछे अटैक कर देता है। ये पाम अटैक काफी ज्यादा विभत्स दिख रहा था। मू चैन जो कि आगे बढ़ रहा था, जैसे ही अटैक को फील करता है ये रुक जाता है और ये भी एक फिस्ट अटैक इस अटैक के बदले मार देता है। पर मू चैन का अटैक सच में काफी खतरनाक था, इसमें एक टाइगर के ऑरा को देखा जा सकता था। अब दोनों के अटैक एक दूसरे से टकराते हैं और बड़ी बात यह थी कि मू चैन इसके अटैक को पलक झपकते डिसॉल्व कर देता है। इधर मू फैंगिया ये भी हैरान था कि यार ये बंदा ये क्वासी हेवनली ट्रांसफॉर्म लेवल पर है, ये मेरे अटैक को कैसे डिसॉल्व कर सकता है, और वो भी हेड ऑन। ये फिर से कहता है सच में मूचेन तुम एक आउटस्टैंडिंग बंदे हो। इधर मूचेन इसे कहता है अगर तुम्हें अपनी कला का प्रदर्शन करना है तो कुछ लोग हैं जो हेवनली रैंकिंग में काफी ऊपर है, तो उनसे जाके फाइट कर लो, जल्दी फेमस हो जाओ। जुकिन वगैरह देख रहे थे यार ये मूचेन ये बहुत ज़्यादा एरोगेंट है, और मूचेन कहता है कि अगर तुम्हें ये डिवाइन स्टोन चाहिए तो कभी भी मुझे ढूंढ लेना, फाइट कर लेना, मैं तैयार हूँ। मू फैंगयांग अब अटैक करता नहीं। जुकिन वगैरह सोचने लगते हैं कि ब्रदर आपने अटैक क्यों नहीं किया। अब मू फैंगयांग भी कह देता है मुझे जितना समझ में आया इस मू चैन को हराना इतना आसान नहीं है, अगर मैं उसे हराना भी चाहूँ तो काफ़ी समय जाएगा। जुकिन इसे भड़काता है लेकिन वो कुछ ज़्यादा ही रैम्पेंट है। मू फेंगयांग कहता है टेंशन मत लो, वो जो स्टोन है मैं उसे ले लूंगा, पर फिलहाल हमारा गैदरिंग पॉइंट की तरफ बढ़ना ज़्यादा जरूरी है।
मु फेंगयांग बताता है टेंशन मतलब जिधर मूचेन जा रहा है वहां पर हमें ब्रदर किंग शान भी मिलेंगे और तब ये लड़का कहाँ भागेगा। जूकिन और ज़्यादा खुश हो जाता है क्योंकि ये लोग डिसाइड कर चुके थे गैदरिंग पॉइंट में वो जो नया वाला स्पिरिट किंग है उसे मार करके इनके डार्क सोसाइटी का नाम काफ़ी ज़्यादा फेमस हो जाएगा, क्योंकि जो दो सबसे बड़े एसोसिएशन है उनमें सबसे ऊपर जजमेंट ब्रदरहुड और दूसरा जुआन क्लैन, इनमें से एक शेन कांगशेंग का है और दूसरा लियो जियानटोंग का। और मनी मन मु फेंगयांग कहता है उम्मीद है मूचन तुम्हारे पास इतना स्ट्रेंथ होगा, नहीं तो बकवास करके कोई मतलब नहीं है। और रास्ते में जो इसके पास मूचन के पास 25 स्पिरिट नाइट किंग थे वो वांगटोंग वगैरह को लौटा देता है और कहता है कि रास्ते में तुम्हारे जो पांच बचे हैं वो भी मैं पूरा कर दूंगा। वांगटोंग स्माइल करके कहता है कोई जल्दी नहीं है। इधर लुओली ट्रैवल तो कर रही थी पर उन ब्लैक स्टोन के साथ खेल भी रही थी और काफ़ी ज़्यादा खुश थी। और मूचन इससे पूछता है मतलब ये जो स्टोन है सच में ये डिवाइन स्टोन है? लुओली इसे दिखाने के लिए इन दोनों स्टोन्स को हवा में उछालती और अपने लुओ शेन स्वॉर्ड से इन पर अटैक कर देती। एक टन की आवाज़ आती और तुरंत ही इसका जो स्वॉर्ड था उसके आसपास एक ब्लैकिश ऑरा इकट्ठा होने लगती है। तो ये जो स्टोन था सच में डिवाइन स्टोन ही था। ये जो चेंज होता है इस तरह वांगटोंग आनरान वगैरह भी आकर्षित हो जाते हैं, क्योंकि जो स्टोन था उसके ऊपर का जो लेयर था काफी बिखरा बिखरा दिख रहा था, पर अंदर ही जो क्रिस्टल था उसे ही डिवाइन गॉड क्रिस्टल कहा जाता है या फोर्जिंग गॉड क्रिस्टल। और लुओली बताती है फिर भी जो स्टोन है काफी छोटा है, नहीं तो उसका दाम और भी ज्यादा होता। और लुओली क्योंकि अभी टाइम नहीं था तो इन दोनों स्टोन्स को फिर से रख लेती है और जब इसका लुओ स्वॉर्ड का पहला सील ओपन हो जाएगा तो स्वॉर्ड का पावर और भी ज़्यादा बढ़ जाएगा। और लुओली अभी थोड़ी नाखुश भी थी क्योंकि इसकी वजह से मूचन ने जितने स्पिरिचुअल नाइट्स को मारे थे सभी इसे देना पड़ गया था। मूचन इसे कहता अगर ये वाला लुक फिर से दिया तो मैं तुम्हें फेंक दूंगा। लुओली इसको एक स्वीट स्माइल देती है और आगे वाले एरिया के बारे में वांगटोंग बताता है कि ये डेंजरस ग्रेड का एरिया है, तो यहाँ पर हमें स्पिरिचुअल नाइट किंग तो नहीं लेकिन स्पिरिचुअल नाइट तो मिल ही जाएंगे। और लुओली भी इस बार बैटल के लिए तैयार थी और उस जगह की तरफ जहां पर वांगटोंग ने इशारा किया था ये सभी काफ़ी तेजी से बढ़ने लगते हैं। अभी जो जगह था काफ़ी बड़ा एक वैली था, यानी पहाड़ों से घिरा हुआ एरिया, और यहाँ पर इन्हें पांच स्पिरिचुअल नाइट्स दिखते हैं जिन्हें लुओली अपने स्वॉर्ड के एक स्लैश अटैक से ही मार देती है। और वहीं दूसरी तरफ मूचेन भी कई सारे स्पिरिचुअल नाइट्स को अपने ब्लैक पगोड़ा और व्हाइट टाइगर की मदद से मार रहा था। और वांगटोंग वगैरह जब इस सीन को देखते हैं तो कहते यार ये दोनों लवर, ये दोनों सच में काफ़ी पावरफुल है, हेवनली ट्रांसफॉर्म मिड फेज या लेट फेज के बंदे को आराम से मार दे रहे हैं। और इन्होंने पलक झपकते ही नौ स्पिरिचुअल नाइट किंग्स को मार दिया था, सॉरी स्पिरिचुअल नाइट। और वांगटोंग बताता है टेंशन मतलब जो नॉर्थ वेस्ट डायरेक्शन है जहां हम बढ़ रहे हैं वो है जगह एक्सट्रीमली डेंजरस ग्रेड का।
गैदरिंग पॉइंट, वहां पर हमें स्पिरिचुअल किंग मिलेगा जो कि हेवनली कंप्लीशन स्टेज पर होगा, तो सभी लोग तैयार रहना। इधर अगले दिन की सुबह होती है। धीरे धीरे ये लोग उस जगह के काफी करीब पहुंच चुके थे और दूर में कुछ पावरफुल ऑरास को मूचेन वगैरह फील भी करते हैं और ये इंसानों की ऑरा थी। मूचेन वगैरह अभी आसमान में ही उड़े थे और इतने सारे लोगों को देखते नीचे इन्हें लो ग्रेड वाले यानी स्पिरिचुअल पावर काफी मात्रा में दिखाई देते और जब अंदर वाले हिस्से में ये देखते तो वहां पर इन्हें स्पिरिचुअल नाइट्स और, और अंदर में एक अलग ही लेवल का पावर था। शायद ये जो भी था स्पिरिचुअल किंग था और अंदर में जो स्पिरिचुअल नाइट है वो भी लो लेवल वाले नहीं है, वो हेवनली ट्रांसफॉर्म के लीड फेस के हैं। और बहुत सारे लोग यहाँ पर इकट्ठा थे स्पिरिचुअल किंग को मारने के लिए और इन स्पिरिचुअल नाइट्स को। तो भाई स्टोरी यहीं पर समाप्त करते हैं और मिलते हैं फिर सुबह में एक नए video के साथ। शाम में मैं मीटिंग में बिजी रहूँगा कल, तो पता नहीं video आ पाएगा कि नहीं, पर सुबह तो पक्का आ जाएगा। शुभ रात्रि।